Hello guys, welcome back to my channel Smartiee zone. So guys, इस वीडियो में हम बात करेंगे SBI clerk 2021 के बारे में और टोटल यहाँ पर फॉर्म फिलअप कितना हुआ है, कंपटीशन लेवल कितना है, मतलब एक सीट पे कितने कैंडिडेट फाइट करेंगे प्रीलिम्स एग्जाम में, उसके बारे में यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। कंप्लीट डिटेल्स आपको बताने वाला हूँ। इस वीडियो को लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर से करना, और अगर चैनल पर पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। एंड गाइज ऑल्सो हम बात करेंगे यहाँ पर जो आपका स्टेट वाइज फॉर्म फिलअप हुआ है वो कितना हुआ है, यानी कि कौन से स्टेट में सबसे ज़्यादा फॉर्म फिलअप हुआ है और कौन से स्टेट में सबसे ज़्यादा यहाँ पर कट ऑफ रहने के चांसेस है, तो उसको भी यहाँ पर देखेंगे। और प्रीलिम्स एग्जाम की कट ऑफ के बारे में बात करेंगे, एक्सपेक्टेड क्या आपका यहाँ पर टारगेट हो सकता है। तो इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर से करना। तो सबसे पहले यहाँ पर हम देखते हैं टोटल फॉर्म फिलअप का डाटा। सो गाइज़ ये देख सकते हो आपके सामने है यहाँ पर जो फाइनल रजिस्ट्रेशन का डाटा है वो देख सकते हो यहाँ पर कितना हुआ है। आप देख लो यहाँ पर ये जो है आपका पार्ट, यानी कि वन ट्रिपल नाइन है, ये आपका क्या है, कोड है। अब बाकी जो ये पार्ट है वो आपका रजिस्ट्रेशन का है। तो 18 लाख यहाँ पर रजिस्ट्रेशन हुआ है, अठारह लाख चालीस हज़ार आठ सौ तिहत्तर यहाँ पर टोटल रजिस्ट्रेशन करा गया है, ठीक है। तो इसमें से यहाँ पर कुछ फॉल्स रजिस्ट्रेशन भी है, उसको भी अभी देखेंगे। और बात करें तो कुछ ऐसे कैंडिडेट हैं जिन्होंने ऐसे ही फॉर्म भर दिया है। बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे होते हैं जो सीरियसली तैयारी करते हैं, बहुत सारे कैंडिडेट ऐसे भी फॉर्म भर देते हैं, ठीक है। तो ये आपका फाइनल डाटा है फॉर्म फिलअप का, देख सकते हो कितना है, अट्ठारह लाख चालीस हज़ार आठ सौ तिहत्तर कैंडिडेट ने यहाँ पर रजिस्टर करा है। टोटल वैकेंसी कितनी है, टोटल वैकेंसी यहाँ पर फाइव थाउजेंड दी गई है। इसके दस गुना कैंडिडेट बुलाए जाएंगे। कहाँ बुलाए जाएंगे, मेंस एग्जाम में बुलाए जाएंगे। तो अब चीज़ों को एनालाइज करते हैं, ठीक है। मान लो कि यहाँ पर फॉल्स रजिस्ट्रेशन भी हुआ है, ठीक है, फॉल्स रजिस्ट्रेशन भी हुआ है। और ऑल्सो मैं आपको बता दूं यहाँ पर कि आ, कुछ सीरियस कैंडिडेट भी यहाँ पर नहीं होते हैं। तो एक ओवरऑल हम डाटा लेकर चले कि कितने कैंडिडेट एग्जाम में अपेयर होंगे। तो अगर हम 15 लाख का डाटा लेकर चलते हैं, ठीक है, अगर हम 3 लाख को फॉल्स रजिस्ट्रेशन में कोई सीरियस कैंडिडेट नहीं होंगे ऐसे करके यहाँ पर एलिमिनेट कर देते हैं, और हम 15 लाख का भी डाटा लेकर चलें, ठीक है। पहले ओवरऑल कॉम्पिटिशन जान लो, जितना रजिस्ट्रेशन हुआ है उसके अकॉर्डिंग क्या कॉम्पिटिशन होगा। तो टोटल वैकेंसी हमारे पास अभी कितना हो गया, फिफ्टी के हो गया, मतलब यानी कि पचास हज़ार हो गया, क्योंकि प्रीलिम्स एग्जाम क्वालिफाई करने वाले स्टूडेंट पचास हज़ार होंगे, ठीक है। और हम बात करें तो टोटल यहाँ पर डाटा कितना है आपका, अठारह लाख डाटा है। अगर दोनों को डिवाइड कर दें हम तो, तो अगर ओवरऑल यहाँ पर हम देख लें तो अठारह लाख चालीस हज़ार आठ सौ तिहत्तर है, ठीक है। ये ओवरऑल यहाँ पर रजिस्ट्रेशन हुआ है। और फिफ्टी के मान लो यहाँ पर कि आपका कैंडिडेट, तो देखो एक कैंडिडेट यहाँ पर, एक सीट पे यहाँ पर कितने कैंडिडेट फाइट करेंगे, थर्टी सिक्स कैंडिडेट, ठीक है। ये आपका यहाँ पर ओवरऑल डाटा है। लेकिन अगर यहाँ पर कुछ सीरियस कैंडिडेट को यहाँ पर कंसीडर कराया जाए जो यहाँ पर सीरियसली प्रिपरेशन कर रहे हैं और फॉल्स रजिस्ट्रेशन को हटा दिया जाए तो हम मान के चल सकते हैं अप्रॉक्सीमेटली यहाँ पर फिफ्टीन लाख के आसपास फॉर्म फिलअप हुआ है, ठीक है। हम अगर फोर्टीन लाख डाटा लेके चलते हैं, ठीक है, फोर्टीन लाख डाटा लेके चलो, मान लो चार लाख यहाँ पर फॉल्स रजिस्ट्रेशन और जो यहाँ पर सीरियस कैंडिडेट नहीं है ऐसे ही फॉर्म फिल कर दिए वो उसमें आते हैं।
गाइस हम अगर 14 लाख ही डाटा लेके चलते हैं, ठीक है, कुछ यहाँ पर सीरियस कैंडिडेट नहीं होंगे और कुछ यहाँ पर ऐसे कैंडिडेट जिन्होंने फॉल्स रजिस्ट्रेशन करा है, कुछ ऐसे कैंडिडेट हैं जिनका यहाँ पर एक बार गलती हो गई तो दूसरे बार फॉर्म भरने के लिए उन्हें फिर से रजिस्टर करना पड़ा, ठीक है। तो 14 लाख अगर डाटा लेकर चलो तो यहाँ पर देखो, अगर हम यहाँ पर 14 लाख डाटा लेके चलते हैं तो आपका यहाँ पर कितना हो जाएगा, तो आपका यहाँ पर अगर हम डिवाइड करते हैं फिफ्टी थाउजेंड से तो आप देख सकते हो यहाँ पर एक सीट पे कितने कैंडिडेट होंगे। एक सीट पे यहाँ पर सिर्फ अट्ठाईस कैंडिडेट होंगे। कितने होंगे? एक सीट पे यहाँ पर सिर्फ ट्वेंटी एट कैंडिडेट फाइट करेंगे प्रीलिम्स एग्जाम में। तो ये आपका प्रीलिम्स एग्जाम का कंपटीशन है, ठीक है। एक सीट पे यहाँ पर 28 कैंडिडेट है और मैंने 14 लाख का डाटा इसलिए लिया है, बहुत सारे कैंडिडेट बोलेंगे कि सर यहाँ पर 10 लाख ही कैंडिडेट सीरियस कैंडिडेट होंगे। देखो इस बार का सिचुएशन और पिछले बार का सिचुएशन अलग है, क्योंकि पिछले बार यहाँ पर साइबर कैफ़े में जाकर फॉर्म फिलअप हो जा रहा था, ईजिली जाते थे लोग, वहाँ पर पैसा देते थे, फॉर्म फिलअप करा लेते थे। बट इस बार खुद से फॉर्म भरना पड़ा है और जो कैंडिडेट यहाँ पर सीरियस है वही इतना मेहनत कर सकता है, वो खुद से फॉर्म भरेगा, ठीक है। तो बहुत कम ऐसे कैंडिडेट होंगे इस बार जिन्होंने ऐसे ही भर दिया होगा फॉर्म, because इस बार कोविड का सिचुएशन है और बहुत सारा चीज़ है यहाँ पर। तो इस बार मोस्टली लोग जो है यहाँ पर सीरियसली प्रिपरेशन कर रहे हैं इस एग्ज़ाम के लिए। सो गाइज वो तो हो गया आपका ओवरऑल कंपटीशन लेवल। अगर स्टेट वाइज कंपटीशन लेवल हम देखते हैं यहाँ पर तो हमें सबसे ज़्यादा यूपी में एक कंपटीशन नज़र आता है, ठीक है। और एक रीज़न भी है यूपी में ज़्यादा फॉर्म भरने भरे जाने का कि यहाँ पर वैकेंसी ज़्यादा था, और दूसरा यहाँ पर ये रीज़न था कि बिहार के भी लोग यूपी में फॉर्म भरे हैं, ठीक है, क्योंकि बिहार में यहाँ पर वैकेंसी नहीं दी गई थी, तो ये एक और रीज़न था। और झारखंड वाले भी यहाँ पर फॉर्म भरे होंगे, तो ये कुछ रीज़न था क्योंकि यहाँ पर वैकेंसी भी ज़्यादा थी और हिंदी लोकल लैंग्वेज यहाँ पर होता है तो एलपीटी यहाँ पर क्वालिफाई करना ईजी होता है, ठीक है। तो ये एक मेन रीज़न है। और बाकी आप देख सकते हो इसके बाद आपका दिल्ली आता है जिसमें फॉर्म फिलअप हुआ है। 19% लोग ऐसे भी हैं कि यहाँ जिन्होंने दिल्ली में फॉर्म फिलअप कराया है, ठीक है, आप देख सकते हो। और बाकी आप हरियाणा का भी देख सकते हो, ग्यारह परसेंट लोग हैं यहाँ पर हरियाणा में फॉर्म फिलअप करने वाले। आगे हम डाटा देखें तो आप देख सकते हो यहाँ पर राजस्थान में सिर्फ दस परसेंट और वेस्ट बंगाल में सिर्फ यहाँ पर ट्वेल्व परसेंट लोगों ने फॉर्म फिल कराया है। तो ये कुछ स्टेट है जहाँ पर कट ऑफ कुछ अच्छे रहेंगे, ठीक है, नॉर्मल रहेंगे। और यूपी में थोड़ा सा यहाँ पर हाई जाएगा because वहाँ पर फॉर्म फिलअप बहुत ज़्यादा हुआ है। और आगे हम बात करें तो यहाँ पर महाराष्ट्र है आपका ये, ठीक है। महाराष्ट्र में हम देखें तो इक्कीस परसेंट लोगों ने फॉर्म फिलअप करा है। तो महाराष्ट्र एक ऐसा आपका यहाँ पर स्टेट हो सकता है जहाँ पर सबसे ज़्यादा यहाँ पर फॉर्म फिलअप हुआ है यूपी के बाद, ठीक है। यूपी के बाद यहाँ पर कोई ऐसा आता है स्टेट तो वो महाराष्ट्र आपका यहाँ पे है। अगर हम प्रीवियस ईयर का कट ऑफ देखते हैं, ठीक है, प्रीवियस ईयर में जो कट ऑफ गई थी उसको देख लेते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पर जो आपका आंध्र प्रदेश का यहाँ पर कट ऑफ है वो यहाँ पर 68 है, ये आउट ऑफ हंड्रेड है, ठीक है, देख सकते हो ये आउट ऑफ हंड्रेड है। और जो बिहार का कट ऑफ है वो 68 है, जो कि बिहार इस बार नहीं रहेगा। और छत्तीसगढ़ का यहाँ पर 68 है, दिल्ली का यहाँ पर देख सकते हो 76 है। और इस बार एक्सपेक्टेड है कि 75 से लेकर 80 के बीच आपका यहाँ पर कट ऑफ जाएगा। इस बार थोड़ा सा इंक्रीज़ करेगा because vacancy कम है।
As compare to previous year यहाँ पर थ्री थाउजेंड वैकेंसी कम है। और अगर यहाँ पर फाइनल अलॉटमेंट के टाइम यहाँ पर वैकेंसी बढ़ जाती है तो फिर आपकी कट ऑफ जो है नॉर्मल जाएगी, ठीक है। वो जब आपका यहाँ पर रिजल्ट आएगा तो पता चल जाएगा। अब यहाँ पर हम बात करें तो गुजरात की देख सकते हो यहाँ पर फिफ्टी सिक्स गई है और इस बार भी कम जाएगी बिकॉज यहाँ पर इस बार भी कम फॉर्म फिलअप हुआ है, ठीक है। आगे हम बात करें तो झारखंड की कट ऑफ आप देख सकते हो सिक्सटी एट है और कर्नाटका की यहाँ पर देख सकते हो फिफ्टी एट है। तो ये सारे स्टेट इस बार भी यहाँ पर लो कट ऑफ स्टेट में रहेंगे। और हम बात करें तो मध्य प्रदेश का देख लो यहाँ पर सिक्सटी एट है, महाराष्ट्र की बात करें फिफ्टी नाइन है। इस बार यहाँ पर सिक्सटी प्लस जाएगी कंफर्म, ठीक है। इस बार आपकी यहाँ पर सिक्सटी प्लस कट ऑफ रहने वाली है। बाकी हम हरियाणा की देख ले तो हरियाणा की जो कट ऑफ है वो सिक्सटी एट है। पंजाब की देख सकते हो यहाँ पर सेवेंटी सेवन है। अगर हम उत्तर प्रदेश यानी कि यूपी की बात करें तो सेवेंटी वन कट ऑफ यहाँ पर गई है। और इस बार भी चांसेस है आपके यहाँ पर कट ऑफ हाई जाने के, ठीक है। इस बार आप मान के चलो कि 75 प्लस यू आर का कट ऑफ यहाँ पर जाने वाला है, ठीक है। तो जितने भी मैंने आपको यहाँ पर प्रीवियस ईयर कट ऑफ दिखाया है उससे अगर फाइव प्लस स्कोर आप ज़्यादा करते हो तो आपका सिलेक्शन प्रीलिम्स एग्जाम में हंड्रेड परसेंट कन्फर्म हो जाएगा, ठीक है। तो ये प्रीवियस ईयर का डाटा है और एक्सपेक्टेड कट ऑफ मैंने बता दिया। फाइव प्लस आप यहाँ पर लेकर चलो स्कोर, अगर पाँच प्लस आपका ज़्यादा आता है डेफिनेटली आपका सिलेक्शन यहाँ पर प्रीलिम्स एग्जाम में हो जाने वाला है। अगर हम बात करें एग्जाम के बारे में तो देखो गाइज यहाँ पर एग्जाम पोस्टपोन्ड होगा, ठीक है, हंड्रेड परसेंट होगा। और मुझे लगता है पंद्रह से बीस दिन आपका एग्ज़ाम डिले होगा बिकॉज यहाँ पर जो जितने भी एग्ज़ाम थे जून के वो शेड्यूल्ड यहाँ पर हो चुके हैं आगे के लिए, ठीक है। बिकॉज अभी कोरोना वायरस का केस घटा ज़रूर है पर इतना भी कम नहीं हुआ है कि फर्स्ट वीक में आपका एग्ज़ाम कंडक्ट करा लिया जाए, ठीक है। आपका जो एडमिट कार्ड का डेट मेंशन है वो एक जून मेंशन है और हो सकता है एक जून को एडमिट कार्ड आ जाए, लेकिन यहाँ पर जो आपका एग्ज़ाम डेट है उसे और आगे यहाँ पर पोस्टपोन करा जाएगा। जैसे आप देख सकते हो फार्मासिस्ट का जो यहाँ पर एडमिट कार्ड का टाइम मेंशन था उसी टाइम पर आपका यहाँ पर एडमिट कार्ड आया, पर उसका जो यहाँ पर एग्ज़ाम डेट है उसको यहाँ पर पोस्टपोन कर दिया गया, ठीक है। तो अभी इसके रिगार्डिंग कोई नोटिस नहीं आया है और मोस्टली चांसेस है कि यहाँ पर सेकेंड थर्ड वीक में यहाँ पर इसका एग्ज़ाम होगा जून के थर्ड वीक में, ठीक है। तो ये यहाँ पर कुछ एक्सपेक्टेड डेट है। जैसे यहाँ पर कुछ ऑफिशियल अपडेट आता है एग्जाम डेट के रिगार्डिंग, मैं सबसे पहले आपको यहाँ पर अपडेट करूँगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, इस वीडियो को लाइक कर देना और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर जरूर से करना। तो मिलते हैं गाइस अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and take care.